तो क्या आपको भी करना है मौड वो भी अपने पैल वर्ड को और खेलना है मौड करके अपने पैल वर्ड को तो अपने सई वीडियो पे क्लिक किया है क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कैसे आप पैल वर्ड को मौड कर सकते हो और न्यू न्यू पोकेमोंस और character ला सकते हो अपने pal world में तो देख सकते हो जैसे मैंने इस busi को upgrade करके देखो मैंने पूरा change कर दिया है busi को और देख सकते हो यह काफी OP दिख रहा है पहले के मुकाबले तो आपको भी करना है अगर modding तो वीडियो को पूरा end तक देखना और चैनल पर new हो तो चैनल को कर सब्क्राइब और कुछ लोग बोलेंगे कि modding की क्या जरूरत है तो मैं कुछ वीडियो दिखातों आप उसमें difference बताना अगर आप content create करते हो YouTube में तो कौन सा better है और मैं क्यों बोल रहा हूं कि mod करके खेलो और उससे game थोड़ा अच्छा रहेगा gameplay आपका और quality थोड़ी अच character Pal World में तो चले तो वीडियो को सुरू करते और आपको पहले मैं वह वीडियो तिकाता हूं तो इस बार हम दो तीन mod के बारे में बात करेंगे तो पहले तो हम आपको mods कैसे डालने वह सिखाऊंगा फिर मैं आपको बताऊंगा यह सब change कैसे करते जैसे ही इस हीरन को हम change करने वाले है इसमें तो देख सकते हो गाइस हमने इसको change करके एकदम doggy के type बना दिया है और यह पाहले से काफी अच्छा लग रहा है और इसकी थोड़ी attacking भी हमने बढ़ा के रखी है ताकि अच्छे से attack कर सके और काफी अच्छा लग रहा है पहले से तो पहले तो हम यह वाला वैसे रात का कोई अतना कुछ खास नहीं है और देख सकते हो अतना कुछ vibrant भी नहीं है ना stars दिख रहे बस ऐसी दूर दूर तक धुनला धुनला साल का दिखता है बलर सा foggy weather type का तो हम इसको change करके आपको कुछ ऐसा करके दिखाएंगे जैसा आप देख सकते हो पुरी stars आ ग graphics भी और थड़ी lightning बढ़ा के रखी है मैंने उसको भी मैं आपको इस वीडियो में सिखाऊंगा तो चले तो आप बात कर लेते कैसे आफ मॉड कर सकते हो पैल वर्ड को चले तो सुरू करते तो सबसे पहले आपको अपनी पैल वर्ड की location डोड़नी है कहां पर आपने अपना d Singapore server में रहेगा तो पहला फिल यह होने वाला इसको आपको कॉपी कर लेना है यूसरे फाइल को कॉंपी करने के बाद आपको कुछ नहीं करना आ सारे फाइल को कॉपी करके उसको PAC में जाके जहां जो मैं जा रहा हूँ है जैसे मैं बना रहा हूँ एक Bot Ky डॉण भी मोड्स 不要 डाल देना है और आप को दूसरा bit on है जिसमें मैं वो hiren को change करने वाला mods दूंगा जो कि आपका भी उसी pack में रहेगा तो उसको भी आपको simply कोल के copy paste कर देना है अपनी mods वाले folder में तो mods वाले folder पे paste करने के बाद आपको कुछ नहीं back चले जाना है और आपको उस pack में जाना है जहां पे आपने first बार paste किया था first mod को तो वहाँ पे simply आपको उसका setting खोलना है और true लिखा हुआ रहेगा आपका default में तो उसको simply false कर देना है, false करने के बाद कुछ नहीं करना आपको game launch कर देना है, तो मैं चलो आपको game launch करके दिखाता हो कि हमारी modding हुई है की नहीं और अगर आप false नहीं करेंगे तो आपका game crash होने का भी chances है, तो जैसा देख सकते हो मैंने new game कर लिया है start, अप कुछ time loading लेगा थोड़ा सा, फिर आपको दिखाता हूँ कि हमारा modding successfully हुआ है की नहीं और अगर आपको ऐसे videos चाहिए तो comment करके हमें बताना भी जरूर, तो चले तो देख सकते हैं, game में आ गए और मैंने pulse फेका, तो रुख जाओ मैं वो hiren को फेक के दिखाता हूँ तो देख सकते हो, हमारा hiren change हो चुका है, उस doggy में तो अगर आपको भी ऐसा change करना और मैं दिखा देता हूँ, खोल के भी तो आपका change हो गया है, तो अगर आप इस video को like करके comment करोगे, तो हम next part में आपको, जैसे starting मैंने एक busi दिखाया था, change करने का, वो भी मैं mods आपको करके दिखाऊंगा, तो चले तो guys, video में इतना ही था, अगर आपको और ऐसे videos चाहिए, तो comment करके हमें बताना, तो चले तो मिलते, next video पर, तब तब के लिए, goodbye, take care, see you in the next video और वो night वाला mod भी upload हो गया, तो वो night में आपको दिख जाएगा,